नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। लेवलिंग चैप्टर में हमने जो ये टॉपिक था हमारा टाइप्स ऑफ लेवलिंग ऑपरेशन या मेथड, इसमें हमने सिंपल लेवलिंग कर ली थी। तो आज इस वीडियो में हम Differential Levelling पढ़ेंगे कि Differential Levelling की थ्योरी पॉइंट और ये होती क्या है, कैसे की जाती है। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि Differential Levelling है वो कब अडोप्ट की जाती है। The point are a great distance apart. अच्छा जी, the difference of elevation between the point is large. ठीक है जी, डिफरेंस है जो एलिवेशन है पॉइंट्स के बीच में वो ज़्यादा है। There are obstacle between the point. This method is also known as compound levelling या कंटिन्यूअस लेवलिंग। थ्योरी पॉइंट ठीक है, थ्योरी पार्ट हमें पता होना चाहिए लिखने को कुछ तो अच्छे से स्टैंडर्ड लैंग्वेज में, लेकिन एक ये भी पता होना चाहिए कि Differential Levelling ऐसे होती क्या है। सिंपल अंडरस्टैंडिंग तो होनी चाहिए ना कि भी ऐसे की जाती है। तो देखो थ्योरी पॉइंट में यहाँ पे बता रहा है कि in this method the level is set up, level यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट की बात कर रहा है, at several stable position and the staff reading are taken at all these. भाई जो हमारा, आ, इंस्ट्रूमेंट है वो भाई डिफरेंट डिफरेंट पोजीशन पे रखा जाता है और जो हमारे पॉइंट्स है वहाँ पे हम स्टाफ से रीडिंग लेते हैं। पहली बात तो इसने ये बोल दी। देखो भाई ये यहाँ पे बात कर रहा है, मान लो यहाँ पे एक पॉइंट है डी पॉइंट, ठीक है, ये ए पॉइंट। अब इस ए से डी तक का हमें क्या निकालना है भाई, डिस्टेंस तो ठीक है मेजर करेंगे साथ साथ, लेकिन इनका जो हाइट का जो डिफरेंस है ना, इनका जो आर एल है वो निकालना है, उनमें कितना, आ, भाई डिफरेंस है। Knowing the R L of A to D can be calculated. अब कैसे निकालेंगे भाई, सिंपल जो लेवलिंग है आपने पढ़ी पीछे दो पॉइंट के बीच में, फिर इंटरमीडिएट मिड में क्या हम स्टेशन सेटअप करते हैं, वो हमारी सिंपल लेवलिंग थी। या फिर जो हम लेवलिंग करते हैं कि एक तरह यहाँ पे बेंचमार्क लिया, यहाँ पे इसकी रीडिंग आर एल मेजर किया, फिर हमारा स्टेशन है यहाँ, जब तक हमें स्टाफ की रीडिंग विजिबल होगी हम हमारी रीडिंग लेते चलेंगे और ऐसे ऐसे करते हम डिस डी पॉइंट पे निकल जाएँगे। डी पॉइंट पे निकलने के बाद यहाँ पे रीडिंग आर एल निकालने के बाद ए और डी के बीच में जो आर एल का डिफरेंस है वो हम कैलकुलेट कर लेंगे। सिंपल सी बात थी, ये जो हम ऐसे लेवलिंग सेमेस्टर एग्जाम में ऐसे ही हमने सीखा है, प्रैक्टिकली जो माइंड में ध्यान है। लेकिन यहाँ पे Differential Levelling में यहाँ पे जो थ्योरी पॉइंट है उसमें ऐसा बताया गया है, देखो ए से बी तक मान लो, लेट डी कर लो ना, ये जो डी है ना ए से डी तक का कैसे हम करेंगे, एक पॉइंट ये लिया ए वाला, एक पॉइंट ये लिया, ठीक है, इसको हम जैसे कि यहाँ पे सी वन मान लेता हूँ मैं, सी वन। तो यहाँ पे क्या किया, यहाँ तक कि ये हमारी फोर साइड हो गई, ये बैक साइड, दोनों की रीडिंग ली, फिर यहाँ पे हमने स्टेशन चेंज किया, यहाँ पे रख दिया या यहीं पे लगा लो, ठीक है, और इस चीज़ को भूल जाओ फिलहाल, ठीक है। यहाँ से हम रीडिंग लेंगे, ये हमारी फोर साइड हो जाएगी इसके लिए, ये यहाँ पे बैक साइड, ठीक है जी, इस पॉइंट पे रीडिंग ली, ठीक है जी, ये वाली आर एल निकाल लिया, फिर यहाँ से हम इस पॉइंट का आर एल निकाल लेंगे, ठीक है। तो एक स्टेशन ये हो गया, एक स्टेशन ये हो गया। तो पॉइंट क्या हुआ, एक पॉइंट ये हुआ, एक पॉइंट ये हुआ, एक पॉइंट फिर हमारा ये हो गया। उसके बाद हम स्टेशन यहाँ पे सेटअप करेंगे और फिर यहाँ से ये फोर साइट होगी, यहाँ पे रीडिंग लेंगे, इस पॉइंट का आरएल निकालेंगे, फिर यहाँ से हम चेंज करके इस पॉइंट का हम क्या निकाल लेंगे, आरएल निकाल लेंगे। तो इस पॉइंट का आरएल निकलने के बाद हमें एक आरएल पता चल गया, इसका पता चल गया, दोनों का डिफरेंस पता चल लेंगे। तो ये हो गई हमारी Differential Levelling। मतलब क्या है, दो पॉइंट के बीच का जो डिफरेंस है आरएल के बीच का। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखना, आप ये सोचोगे कि यार ये बार बार इंस्ट्रूमेंट क्या है, ये एक ही फोर इंटरमीडिएट साइड ली ही नहीं, क्यों ना हम यहाँ पे इंटरमीडिएट साइड लें जब तक विजिबल है, बिल्कुल सही है। और फिर हम स्टेशन चेंज करें, फिर यहाँ तक पहुँच जाएँ, वो भी चीज़ है। आरएल तो सेम ही आएगा, डिफरेंट थोड़ी ना आएगा भाई। डिफरेंट का मतलब क्या है, Differential Levelling क्या है कि दो पॉइंट के बीच में जो डिफरेंस है आरएल का वो हो गई। लेकिन जो हम मेथड अप्लाई कर रहे हैं, जो थ्योरी पॉइंट में यहाँ पे डायग्राम में ऐसे बता रखा है कि दो पॉइंट ले रहे हैं उसके बीच में स्टेशन, फिर दो पॉइंट ले रहे हैं उसके बीच में स्टेशन, और फिर यहाँ तक पहुँच रहे हैं। क्यों ना हम ऐसे करें, इंटरमीडिएट साइड ली, जब तक स्टाफ की रीडिंग विजिबल है हमें तब तक हम रीडिंग लेते चलेंगे, उसके बाद स्टेशन चेंज करेंगे, जो एक कॉमन प्रोसेस हम करते आए हैं सेमेस्टर एग्जाम में, और वहाँ तक पहुँचने के बाद हम यहाँ का आरएल निकाल लेंगे। ये तो था, लेकिन Differential Levelling में ऐसा है, थ्योरी पॉइंट में मैंने आपको बता दिया, दोनों बता दिए कि ये दो पॉइंटों के बीच में हम हमारा स्टेशन रखेंगे, फिर दो पॉइंट मतलब जो ये बी पॉइंट होगा सी वन है, उसके बाद यहाँ पे हम स्टेशन चेंज करेंगे, और फिर ये जो सी टू है, इन दो, ये सी वन और सी टू के बीच में जो लेवल है लेवलिंग करेंगे, दोनों, इन दोनों पॉइंट का क्या आरएल निकालेंगे, फिर हम स्टेशन चेंज करेंगे, ये सी थ्री या डी लगा लो, D point C C two से डी पॉइंट के बीच का इसका आरएल निकाल लेंगे इसका, और यहाँ पे हमने स्टेशन चेंज किया। मतलब क्या है, काफ़ी बार स्टेशन चेंज कर रहे हैं, इवन हमें रीडिंग दिख रही है स्टाफ से आगे तक फिर भी। तो यही थी Differential Levelling। तो मेन ये है कि दो बीच का आरएल का डिफरेंस। बाकी ये जो मेथड अप्लाई किया है ये मेरे को, मैंने तो कभी सेमेस्टर एग्जाम में भी टीचर ने अच्छे से बताया नहीं कि भाई इसको ज़रूरी है करना, जब तक, क्योंकि हमें तो दिख रहा है ना कि विजिबल है भाई हमें तो, कि आगे स्टाफ की रीडिंग ली जा सकती है, तो हम क्यों ना वो अडॉप्ट करें मेथड, तो वो अच्छा है। वो भी आगे आप मेथड पढ़ोगे, रेसिप्रोकल लेवलिंग क्या होती है उसमें आगे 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 आप देखोगे। तो इस वीडियो में हम इतना ही करते हैं। होप आपको एक बेसिक सा आइडिया हो गया Differential Levelling क्या होती है, थ्योरी पॉइंट में बुक में कैसे गिवन है, और जो मैंने आपको बताया प्रैक्टिकली कि हम रीडिंग ले सकते हैं तो वैसे क्यों ना लें। तो आज इस वीडियो में इतना ही करते हैं। Thank you for watching this video. Video आपको ठीक लगी तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो गाइज सब्सक्राइब करना।